A particle is moving in x y plane, two dimensional motion है, एक्स y plane में माने ज़मीन पे चल रहा है मान लीजिए, उसका एक्स और वाई दोनों चेंज हो रहा है। At certain instant of time the component of its velocity and acceleration are as follow. किसी इंस्टेंट पे ये मान लेते हैं एक्स y plane मैंने बना दिया और ये बॉडी चल रहा है, टू डायमेंशन में चल रहा है, मतलब एक्स में भी उसकी वेलोसिटी है और वाई में भी। तो किसी भी एक इंस्टेंट पे क्या दे रहा है वो कि उसका वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट थ्री है, वाई कंपोनेंट फोर है, और उस समय एक्स की तरफ उसका acceleration टू है और वाई का तरफ acceleration वन है। ऐसा किसी एक इंस्टेंट पे इसका है। तो rate of change of speed at this moment, इस मोमेंट पे आपको बताना है rate of change of velocity नहीं, rate of change of speed. Rate of change of velocity बोलता तब rate of change of velocity को acceleration बोलते हैं, तो acceleration का वाई और एक्स दिया ही हुआ है तो रिजल्टेंट निकाल देते खाली acceleration का, लेकिन rate of change of velocity बोला ही नहीं है, rate of change of speed बोला है। और किसी भी इंस्टेंट पे स्पीड होता क्या है, तो वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड होता है। Instantaneous value of velocity, magnitude, magnitude of velocity, instantaneous value of magnitude of velocity is called instantaneous speed. तो देखिए वेलोसिटी, वेलोसिटी वेक्टर को हम लोग क्या लिखते हैं, V x i cap plus V y j cap, ऐसे ही लिखते हैं ना वेक्टर फॉर्म में, राइट। तो वेलोसिटी वेक्टर का मॉड जो होगा, जिसको हम लोग स्पीड भी बोल देंगे, वो होगा V x square plus V y square, ऐसे आया। अब ये जो मॉड वेलोसिटी होता है ना, वो इंस्टेंटेनियस है, तो इंस्टेंटेनियस में वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड वही होता है जो स्पीड होता है। तो इसको मैं स्पीड अब कंसीडर कर सकता हूँ, ये किसी भी इंस्टेंट का, ये किसी इंस्टेंट का स्पीड है। वेलोसिटी किसी इंस्टेंट पे जो वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड होता है वही स्पीड होता है। तो स्पीड का वैल्यू मेरे पास क्या आ गया, तो रूट वेलोसिटी का जो एक्स टुकड़ा है उसका स्क्वायर प्लस वेलोसिटी का वाई टुकड़ा का स्क्वायर, ठीक। ये ऐसे भी आप लिख सकते हैं कि मॉड वेलोसिटी एक्स कंपोनेंट का स्क्वायर और मॉड वेलोसिटी वाई कंपोनेंट का स्क्वायर, यानी सिर्फ मैग्नीट्यूड मुझे यहाँ लिखना है। अब ये रूट को इधर ले जाके स्क्वायर कर दीजिए आप, रूट को स्क्वायर कर दिए तो क्या आया, वी स्क्वायर इक्वल टू आया V x square plus V y square, right. अभी ये वी क्या हो चुका है, अब स्पीड हो चुका है, इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ स्पीड है, या यूँ कहें कि ये मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी है किसी इंस्टेंट का। अब दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करेंगे हम। क्यों डिफ्रेंशिएट करेंगे, क्योंकि ए एक्स ए वाई भी दिया हुआ है कंपोनेंट acceleration का, तो वेलोसिटी को डिफ्रेंशिएट करके ही तो हम रिलेट कर सकते हैं acceleration को, इसको, इस टर्म को, राइट।
तो वी स्क्वायर का डेरिवेटिव होगा टू वी और d v by d x equal to, इसका डेरिवेटिव करेंगे तो two v x d v x by d t, यहाँ डी टी करेंगे, टाइम के रिस्पेक्ट में चल रहा है, plus two v y d v y by d t, time के रिस्पेक्ट में दोनों साइड डिफ्रेंशिएट कर दिया मैंने। तो ये आया टू वी, यहाँ से क्या आ गया टू वी, और ब्रैकेट में ये जो d v by d t आया यही क्या आया, rate of change of speed, क्योंकि ये स्पीड की इंस्टेंटेनियस वैल्यू थी स्पीड की, तो ये टर्म ही मुझे क्या देगा, rate of change of speed, speed ये देगा इक्वल टू। अब इधर का सब टर्म देखिए दिया हुआ है टू वी एक्स और d v x by d t, यानी उसके वेलोसिटी का एक्स टुकड़ा सिर्फ है, यानी एक्स की तरफ स्पीड चेंज होने का रेट क्या है वो टू दिया है इन्होंने कि एक्स कोऑर्डिनेट टू से चेंज हो रहा है, तो इसको मैं लिखूँगा a x plus two v y और d v y by d t क्या होगा, तो वेलोसिटी वाई की तरफ किस रेट से चेंज हो रहा है, तो वो रेट वन दिया हुआ है, तो इसको पहले पूरा हम ए वाई लिख देते हैं, बाद में वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे। इतना समझ में आ गया। देखिए अब क्या करेंगे इसमें, तो ये अननोन है मेरे लिए, इसको रहने देंगे, और v का वैल्यू कितना दिया हुआ है, v का वैल्यू किसी भी इंस्टेंट पे, तो जिस इंस्टेंट के लिए मैं सॉल्व कर रहा हूँ उस समय we x तीन है और वी वाई चार है, तो तीन और चार का रिजल्टेंट कितना होगा, तीन और चार का रिजल्टेंट पाँच होगा, तीन स्क्वायर प्लस चार स्क्वायर का रूट करेंगे तो ये क्या आएगा पाँच, तो यानी इस इंस्टेंट पे इसका वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड पाँच है, यानी स्पीड पाँच है, तो यहाँ हो जाएगा टू इंटू पाँच, और ये तो मुझे पता नहीं है, ये अननोन है, यही निकालना है मुझे कि rate of change of speed क्या है। और राइट साइड वाले में लिखेंगे टू वी एक्स का वैल्यू, एक्स कंपोनेंट है तीन वेलोसिटी का, और एक्सेलरेशन का कंपोनेंट है वहाँ पे, एक्सेलरेशन का कंपोनेंट एक्स है टू प्लस टू वेलोसिटी का वाई कंपोनेंट कितना है फोर, और एक्सेलरेशन का वाई कंपोनेंट कितना है वहाँ वन। तो इस तरह से ये आ गया। इसको आप सॉल्व करते हैं, देखिए ten d v by d t rate of change of speed equal to, इन तीनों को मल्टीप्लाई कीजिए, तीन गुना दो छः गुना दो बारह प्लस चार दूना आठ, आठ तो बारह आठ क्या हो गया बीस, तो d v by d t का वैल्यू आया बीस बाई दस यानी टू। तो rate of change of speed क्या हो गया टू। कौन सा ऑप्शन आ गया देखिए फोर्थ।